यह जिकने भी मैं सिली मिस्टेक कर रही, उसके आगे बोलगा दूँए पी, पी, पी ना काजल लगाया, ना कुछ औसे वीडियो बनाना दाल जाती है जै श्रीराम मेरी बिल्डिंग के बच्चे ओके, रेटेक कर लेके आई, अगें, रेटेक बताओ अभी तक, रेपॉडर और कियानी बड़ बड़ करेजा क्योंकि यहाँ पर मैंने ज्वेल्री रख रख की है सो जो मुझे अजीब लगा, जब मैंने यह ज्वेल्री ली अलग-अलग स्टोर से और डिस्कवर किया कि फाइनली मेरे लिए बेटर क्या है अगर दो-चार लोग भी यह वीडियो देख लें और अपना डिसीजन उस हिसाब से लें तो बैटर रहेगा इस वीडियो को थोड़ा सिंपल बनाने के लिए और समझने के लिए गोल्ड के बारे में मैंने इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है सबसे पहले हम बात करेंगे डिजाइंश के बारे में देन प्राइजिंग के बारे में देन फ्रॉम लेर तो बाय एक्कॉदिंग तू यूर प्रेफरेंस आपका बजट क्या उसके अपशंग बेसिकली आपने सुना होगा कि 24 क्यारे 22 क्या इस इन में इसको नहीं पहिमते तो यूज करती हुए कि investment के लिए भी बहुत अच्छा है shining भी बहुत अच्छी रहती है इसके बाद आता है 18 और 14 करेट में basically आपको जो diamond है वो सब 18 और 14 करेट में ही मिलते हैं 22 में तो नहीं मिलते यूजूली जहां तक मुझको पता है तो difference दिखाने के लिए साथ में आपको वाली वीडियो भी दिखती रहेगी थोड़ी सी मैंने 18 केरेट ली थी केरेट लें से आज से तीन साल पहले 18,000 की और आज मुझे रिटर्न करने पर सिरफ 19,000 मिल रहे है जब कि इसका करंट प्राइस 37,000 के आसपास है और इस पर जो GST और मेकिंग लग रहा है वो है 10,000 और अब है कंपेरिजन के लिए नियरबाइ स्टोर से ली 22 केरेट की रिंग जो की आज करंट प्राइस अगर इनका देखा जाए तो उस 18 केरेट की रिंग से कहीं जादा है और काफी लॉंग लास्टिंग है शाइन भी बहुत अच्छी है बस यह है कि आपको अपना परसनल डिजाइन पसंद करना चाहिए कि यह डिजाइन कैसा है और कैरेट लेन का अफकोर्स जादा अट्रेक्टिव डिजाइन है और अब देख लेते हैं यह गोल्ड के प्रिटी से बैंगल यह भी नियर्बाइ स्टोर से लिये थे 22 कैरेट के हैं इस पर कोई डायमेंड स्टड नहीं है इनका प्राइस था 1,65,000 विद आल मेकिंग इसको मैं कंपेर अगर करू किसी और बैंगल से जैसे की ब्लू स्टोन का एक बैंगल हमें बहुत पसंद आया था अगर आप इसको देखेंगे तो 1,18,000 आपको इसका प्राइस दिख रहा है 15 ग्राम के आसपास यह है अब आप कंपेर कर लिजे कि अगर आप ओफ-लाइन ल और एक खास बात आपको बता दू जो भी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह सारी मेरी नहीं है मैंने बेसिकली अपनी मम्मी दीदी सब की जोलरी उठा के यहां पर एक हॉल बना दिया है ताकि आपको एक आइडिया दे सकू की एक्चुली बाहर क्या प्राइस है और ओन ल 5,000 के आस पास यह था अगें कमिंग तु कैरट लें टू एन ब्लू स्टों बहुत इडो डिजाइन है कैरट लेन और ब्लू स्टों से 18 कैरिट का है यह कैरेट लेन से और 22 कैरट का है यह क今 कि मैंने आगे में अगे मेंशन कर दिया है और जितने भी महाई आपको जैलरी दि लास्ली ये शाया का एक पैंडन जो रीसेंटली सोला सो रुपे का मंगाया था बट इसमें बिल्कुल भी वेट नहीं था ये तोड़ा ब्लैक सा आया था स्क्रीन पर भले ये प्रिटी लग रहा हो बट एक्चुल में इतना प्रिटी नहीं था सो आपके च्वाइज है आपके लेना चाहें या नहीं मेरा जो परसनल पॉइंट है वो ये है कि ऑफलाइन स्टोर से मैं अपनी ज्वेलरी परचेस करूं क्योंकि मैं एक नॉर्मल बजट परसन हूँ तो मैं बेसिकली सेविंग करूं एक अच्छा सा डिजाइन ऑफलाइन द फिर भी प्रेफर करें कि आप एट लीस्ट बाइस करट लें और या फिर एटीन करट लें जो आपको लोंग लास्टो करें कम से कम से कम सेकिंडली 14 करट बिल्कुल भी मत लेना ये मेरा सजेशन है आपके जो भी पॉइंट्स हैं वो क्लियर हुए हो हमने कैरेट के बारे में बात कर ली हमने डिजाइन के बारे में बात कर ली ये पीछे बम बम भट रहे है बम बटा के बता नहीं क्यों आपको साउंड ना आ रहा हो I guess और थर्ड हमने प्राइजिंग के बारे में बात कर ली now it's up to you कि आप क्या decide करते हो कौन सी जुएलरी परचेस करते हो कहां से करते हो देखो अगर इंवेस्टमेंट कर रहे हो तो 20 केरेट में जाना अपनी बजट के हिसाब से online जाना या offline जाना at least 22 केरेट पे जाना otherwise खुब पैसा है तो करो शॉपिंग, उडाओ पैसा मज़े करो एक ही लाइफ है जो पसंद आता है सब खरीद के ले आओ यार क्या फरक पड़ता है so मुझे बहुत ही मज़ा आया ये वीडियो बनाने में और decision लेने में आप आपको better थोड़ा सा लगेगा तो हसते रहें, मुस्कुराते रहें देखते रहें व्लॉग्स बायामी मैं मिलती रहूंगी आपसे बहुत सारी प्यारे प्यारे शॉट्स भी लेकर आऊंगी जरूर देखना आपको मज़ा आने वाला है I know bye-bye